अगर आपके पास कोई भी csp center है, एसबीआई का हो या फिर कोई और बैंक का क्यों ना हो, साथ ही अगर आप एईपीएस कंपनी का इस्तेमाल करते हैं तो आपको ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल करेगा, क्योंकि आज मैं आपको बताने वाला हूँ एक रियल फैक्ट के बारे में जो कि आपको भुगतना पड़ सकता है इन फ्यूचर अगर आप ये सब नहीं करेंगे तो। तो डिटेल्स में जानने के लिए और अपना नुकसान को बचाने के लिए इस वीडियो को आपको कम्प्लीटली देखना होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले ध्यान देना होगा, अगर आप कोई भी csp center या फिर कोई भी AEPS center चलाते हैं तो आपको अपना बोर्ड जो है लगाना है ताकि लोग आपके पास आए। सेकंड वाला बात जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, सबसे मेन बात यही है कि हमारे नियरेस्ट में एक csp center है। मैं आपको रियल बताता हूँ कि हमारे नियरेस्ट में जो csp center है उसके पास क्या ऐसा दिक्कत है जो कि उसको टेन थाउजेंड रुपीज़ एक्स्ट्रा भुगतना पड़ा या फिर एक्स्ट्रा घाटा हो गया। तो अगर आप ये गलती करेंगे तब भी आपको टेन थाउजेंड रुपीज़ या फिर इससे ज़्यादा भी आपका भुगतना पड़ सकता है नुकसान। तो बात कुछ ऐसी है कि उसके csp center में परसों एक कस्टमर आया और वो कस्टमर जो है थोड़ा सा मतलब लगा रखा था, ड्रिंक किया था, और वो कस्टमर को अपने अकाउंट से बैलेंस इंक्वायरी करना था और टेन थाउजेंड रुपीज़ विड्रॉल करना था, लेकिन उसके अकाउंट में था पंद्रह हज़ार रुपीज़ और उसको टेन थाउजेंड रुपीज़ विड्रॉल करना था। तो सबसे पहले उसने बैलेंस इंक्वायरी किया, यानी कि उस कस्टमर ने ही कहा कि मेरे को बैलेंस इंक्वायरी करना है। लेकिन ये बात सिर्फ एसबीआई वालों के लिए भी नहीं है, बहुत सारे एपीएस अगर आप चलाते हैं, पे near by, Spice Money, R N F I, YONO पे, ऐसे ही बहुत सारे कंपनियां हैं। अगर आप वो एपीएस भी चलाते हैं तब भी आपको ये वीडियो को कम्प्लीटली देखना होगा ताकि आपका पैसा जो है नुकसान में ना पड़े। तो उस कस्टमर ने ठीक वैसे ही किया, बैलेंस इंक्वायरी करने के लिए कहा और उस सीएसपी यूजर ने बैलेंस इंक्वायरी कर दिया। बैलेंस इंक्वायरी के वक्त पता चला कि उसके अकाउंट में पंद्रह हज़ार रुपीज़ था और उसने कहा कि मेरे को टेन थाउजेंड रुपीज़ अभी चाहिए, और उतना पैसा उस सीएसपी वाले ने उसे विड्रॉल करके दे दिया, पैसा भी दे दिया, पासबुक भी दे दिया, वो चला गया। नेक्स्ट डे क्या हुआ, और ये इंसिडेंट जो हुआ है ये एट मार्च का है। इसके बाद नाइन्थ मार्च में सुबह जैसे हुआ वो ऐसे ही रेगुलर की तरह वो अपना शॉप को खोला। टेन थर्टी में यानी कि सुबह साढ़े दस बजे पुलिस आती है तीन बंदे के साथ, यानी कि तीन पुलिस ऑफिसर के साथ, और वो बंदा जो एट्थ मार्च को उडल गया था टेन थाउजेंड रुपीज़, वो भी बंदा था। वो केस किया था बंदा दरअसल, क्योंकि उसका टेन थाउजेंड रुपीज़ इस एसपी वाले ने नहीं दिया उडल करने के बावजूद उसने उसी के ऊपर केस किया था कि मेरे को टेन थाउजेंड रुपीज़ मैंने कल उडल किया था लेकिन मेरे को कैश अभी तक नहीं मिला है। लेकिन बात यह है कि वो दोबारा आया ही नहीं उसको पैसे मांगने के लिए, या फिर उसका पैसा खो गया या फिर जो भी है, लेकिन पुलिस के कहने के हिसाब से उसने केस किया था और एक्चुअल में उसके अकाउंट से टेन थाउजेंड रुपीज़ उडल करने के बावजूद उसने नहीं दिया बोल उसने एफआईआर दिया था। जैसे ही सीएसपी वाले ने बोला कि सर मैंने तो पैसा दे दिया था, आप पूछिए उससे, तो वो बोला सीधा ही मुकर गया। वो पता था या फिर उसको ड्रिंक किया था या फिर कोई रिजल्ट नहीं मिला, लेकिन पुलिस वाले को तो प्रूफ चाहिए। तो इसीलिए पुलिस ऑफिसर ने कहा अगर आप टेन थाउजेंड रुपीज़ दे तो आप मेरे को प्रूफ दिखाइए, उसका सिग्नेचर दिखाइए। लेकिन सीएसपी वाले ने अभी तक रजिस्टर मेंटेन ही नहीं किया था, जैसे ही टेन थाउजेंड रुपीज़ दिया, वो बिना रजिस्टर मेंटेन किए ही दिया था। उसके बाद ना तो कोई रजिस्टर है या फिर ना तो कोई सीसीटीवी फुटेज है जो कि उसको प्रोवाइड कर सके, इसीलिए उसे फिर से टेन थाउजेंड रुपीज़ देना पड़ा, नहीं तो उसे jail की हवा खाना पड़ सकता था। तो इसीलिए अगर आप भी सतर्क नहीं रहेंगे तो आपका पैसा तो जाएगा ही, साथ में आप jail भी जा सकते हैं। तो सबसे बड़ा सीख आपको इसी से यही मिला कि आपको सबसे पहले रजिस्टर मेंटेन करना है, बिना सिग्नेचर के आप किसी को भी एक रुपया मत दीजिए। सेकंड बात, अगर आपका csp center में आप कैश फिफ्टी थाउजेंड से लेकर वन लाख रुपीज़ तक अगर रखते भी हैं तो आपको पाँच या फिर साढ़े पाँच हज़ार का एक छोटा सा सीसीटीवी कैमरा आता है, जो कि आपको सीधे ही कंप्यूटर के सामने या फिर जहां पर आप रजिस्टर रखते हैं वहां पर आपको रखना है। उसमें रिकॉर्डिंग वगैरह सब कुछ है। अगर आपको नहीं पता कैसे खरीदेंगे तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे आपको एक लिंक दे दूंगा, वहां पर जाके आप परचेज कर सकते हैं। इतना पैसा अगर आप इन्वेस्ट करके, लाखों रुपया इन्वेस्ट करके अगर आप दुकान चलाएंगे और अगर आप रजिस्टर मेंटेन नहीं करेंगे तो आपके लिए दिक्कत हो सकता है। लेकिन सिर्फ रजिस्टर मेंटेन करना ही चतुराई का काम नहीं है, क्योंकि वो फॉल्स सिग्नेचर भी कर सकता है। इसलिए सिग्नेचर के साथ साथ आपको सीसीटीवी का भी ख्याल रखना होगा। अगर आपको नहीं पता कि सीसीटीवी कैसे खरीदेंगे तो सिर्फ पाँच या फिर साढ़े पाँच हज़ार रुपये में आपको सिर्फ एक ही रखना होगा और जो भी कस्टमर आएगा आपको उसी एंगल से रख के उस रजिस्टर को वहां पर रखने के बाद जैसे ही सीसीटीवी फोकस करेगा ऐसे ही आपको उसको सेटिंग करना होगा। सो अगर आपको नुकसान से बचना है तो आपको ये दो काम करना है, सबसे पहले रजिस्टर मेंटेन और दूसरा है सीसीटीवी फुटेज आपको सेटिंग करना है। अगर आपको खरीदना है सीसीटीवी तो आपको नीचे लिंक डिस्क्रिप्शन पे है, जाके खरीद सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ Subscribe करने के बाद साइड में घंटा का क्लिक करके ऑल पे क्लिक कर दीजिए। Thank you.